सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। पाँच मिनट की जादुई क्लास, पाँच से सात क्वेश्चन आप सीख के जाओगे पाँच मिनट के अंदर, और जो कुछ चेंज हुआ है उसी के ऊपर ही मेरा क्वेश्चन रहेगा। तो जितने भाई बंधु देख रहे हैं वीडियो को लाइक भी करना, अपने ग्रुपों में शेयर जरूर कर देना। सुबह सवा छः बजे पाँच मिनट का टाइम जरूर निकालिएगा। और मंगलवार रात्रि साढ़े आठ बजे कला संस्कृति में जितना चेंज हुआ उन सब के ऊपर क्वेश्चन लेकर के आ रहा हूँ। उस एक डेढ़ घंटे की क्लास अगर आपने लगा ली तो ये मान लो कि कहाँ क्या चेंज हुआ आपको क्लियर होगा। उस, उसी समय घोषणा करूंगा कला संस्कृति की बुक की भी। तो राजस्थान की ज्योग्राफी की बुक मार्केट में उपलब्ध है, आप जाकर के एक बार विजिट जरूर करिएगा। शुरू करते हैं। बनेड़ा महल निम्न में से किस जिले में स्थित है? डीग, सलूम्बर, शाहपुरा, कोटपुतली। मतलब जो चार जिले लिखे हैं चारों ही नए जिले हैं, चारों ही नए जिले हैं। डीग जिला, जो डीग जिला है उसमें डीग के महल है, डीग के महल है। कहां पर है? डीग में है। ये डीग के महल पहले कहां पर थे? ये पूर्व में भरतपुर में थे। पूर्व में किस जिले में थे? भरतपुर में। और वर्तमान में कहां पर आ गए? डीग में। क्यों? क्योंकि डीग भरतपुर से अलग होकर एक नया जिला बना। भरतपुर से अब डीग अलग हुआ। पहले कौन अलग हुआ था? धौलपुर अलग हुआ था। पहले धौलपुर अलग हुआ था। डीग को क्या कहा जाता है? जल महलों, जल महलों अथवा फुहारों की नगरी, की नगरी के उपनाम से किसे जाना जाता है? डीग। डीग में कितनी तहसीलें हैं? डीग में जुरहरा, जनूथर, कामा, डीग, पहाड़ी पर बना दिया नगर, तुरार, कुम्हेर, है ना। तो एक तरफ से हम ये कह सकते हैं सीकरी, टोटल नौ तहसीलें हैं। डीग जिले में कितनी तहसीलें मिली है? नौ। सलूम्बर, बनेड़ा महल निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो बनेड़ा महल शाहपुरा में है। बनेड़ा महल किस जिले में है? शाहपुरा में है। शाहपुरा में कौन से महल है? बनेड़ा महल। बनेड़ा महल शाहपुरा में है। शाहपुरा में बनेड़ा, बनेड़ा एक तहसील भी है। शाहपुरा, जहाजपुर, बनेड़ा, गुलिया कला, है ना, कोटड़ी, कछोला, ये शाहपुरा की तहसीलें हैं। सलूम्बर में एक शानदार सा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, रानी हाड़ी का महल, रानी हाड़ी का महल ये कहां पर है? तो सलूम्बर में। सलूम्बर में रानी हाड़ी का महल है। पहले ये उदयपुर में था। पहले कहां था?
पूर्व में उदयपुर में था, क्योंकि यही तो है अपनी जो कला संस्कृति की बुक आ रही है उसकी यही खास बात रहेगी, पहले कहाँ था अब कहाँ है, ताकि विद्यार्थी को कोई कंफ्यूजिंग रहे ही ना। शाहपुरा में बनेड़ा महल, कोटपुतली बहरोड जो जिला बना है उसमें पंच महल है। अब पूछे कि ये पंच महल पहले पूर्व में कहाँ था, तो ये पूर्व में विराट में था। और विराट कहाँ था? विराट सभ्यता जयपुर में है, तो ये जयपुर में थी, लेकिन वर्तमान में ये कहाँ पर आ गया? ये कोटपुतली बहरोड में आ गया। अब ध्यान से समझना, आपसे पूछे डीग के महल डीग में या भरतपुर में, तो आप कहोगे डीग जिले में। पहले कहाँ थे? भरतपुर में थे। बनेड़ा महल पहले भीलवाड़ा में थे। बनेड़ा महल पहले किस में थे? में भीलवाड़ा जिले में आते थे, और वर्तमान में शाहपुरा क्या हो गया? भीलवाड़ा से अलग हो गया, तो ये बनेड़ा कहाँ पर आ गए? शाहपुरा में आ गए। सलूम्बर में रानी हाड़ी का महल पहले कहाँ था? उदयपुर में था। है थोड़े ही ज्यादा चेंज नहीं हुए, लेकिन थोड़े ही है। अब आपसे पूछे चोखो लाव के महल, चोखो लाव या चोखे लाव या चोखो लाव लिखा जाता है, के महल कहां पर है? तो मेहरानगढ़ जोधपुर में है। मेहरानगढ़ जोधपुर में है। मेहरानगढ़ तो जोधपुर में ही है। और मेहरानगढ़ जोधपुर में कौन से हैं? मेहरानगढ़ जोधपुर में एक तो है चोखे लाव और एक है एक थंबा या एक खंबा महल। एक थंबा या खंभा के महल, ये भी कहां पर है? ये भी मेहरानगढ़ जोधपुर के अंदर है। कहां पर है? मेहरानगढ़ जोधपुर के अंदर है। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मुबारक महल, काफी सुर्खियों में रहता है ये मुबारक महल। मुबारक महल टोंक के अंदर है। किस लिए प्रसिद्ध है ये? सुर्खियों में किस कारण रहता है? ऊंटों की कुर्बानी के कारण। ऊंटों की कुर्बानी के कारण, ऊंटों की कुर्बानी के कारण कौन सा महल सुर्खियों में रहता है? वो है मुबारक महल। मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, चोखे लाव का महल मेहरानगढ़ में, ओखा सॉरी एक थंबा या खंबा आपसे पूछे तो मेहरानगढ़ में है, एक खंबा या थंबा। कोटपुतली बहरोड में पंचमहल पहले ये बेराठ में था, बेराठ जयपुर में था। फिर आपसे पूछे कि हाड़ी रानी का तो सलूम्बर में, पहले उदयपुर में था। डीग के महल जल महलों की नगरी है डीग, डीग के महल कहाँ है? डीग अब खुद एक जिला है तो डीग के अंदर है, पहले ये भरतपुर में था, पहले भरतपुर में था। और आज का जो क्वेश्चन है ना वो ये है, और ध्यान से देना इसका जवाब, खेतड़ी महल कहां पर है?
ऑप्शन और दे रहा हूं मैं, खेतड़ी महल खेतड़ी में है, या झुंझुनू में है, या नीम का थाना में है। और इस क्वेश्चन का आंसर ढंग से देना, बढ़िया तरीके से देना, क्योंकि ये इस क्वेश्चन में ये मानो कुछ राज है। तब ये मैंने आपसे कमेंट करवा के पूछना है, मेन कमेंट बॉक्स में देना है, लाइव चैट में नहीं देना कि खेतड़ी के महल कहां पर है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको मेन कमेंट बॉक्स में देना है। एक बार ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई अच्छे अच्छे, जैसे आप खूब शानदार कमेंट करते हो उससे क्या हौसला बढ़ता है, तो अच्छे अच्छे कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर करना। और कल यानी 5 तारीख को स्कूल व्याख्याता, शिक्षक, पटवार, एलडीसी, रीट, आरएएस, एसआई सभी के ऑफलाइन बैच शुरू होने जा रहे हैं। कोई भाई बंधु तैयारी करना चाहे तो उसका मोस्ट वेलकम है। टेस्ट सीरीज भी शुरू होने जा रही है 10 तारीख से, तो एक बार अपने ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर कर देना। पहली बार जो चैनल पर आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मंगलवार रात्रि 8:30 बजे मेरे साथ जरूर लाइव आना। कला संस्कृति में कहाँ क्या चेंज हुआ उसके ऊपर बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।